हे गाइस आज तक हमने देखा था कि मार्वल और डीसी जैसे स्टूडियो अपनी आने वाली फ़िल्मों की पूरी लिस्ट अनाउंस करते हैं। उनकी रिलीज़ डेट तक अनाउंस कर देते हैं। लोगों को हमेशा एक्साइटमेंट रहती है इन मूवीज़ को लेकर। लेकिन क्या कभी सुना है कि किसी इंडियन प्रोडक्शन हाउस ने अपनी आने वाली फ़िल्मों की लिस्ट रिलीज़ की हो? इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा आने वाली दो तीन मूवीज़ के बारे में ही बताया जाता है। लेकिन मैडॉक ऐसा प्रोडक्शन हाउस है जिसने अपनी आने वाली पंद्रह फ़िल्मों की लिस्ट अनाउंस की है। मैडॉक हाउस वैसे ही अपनी हटके स्टोरीज पर बनी मूवीज़ के लिए काफ़ी फ़ेमस है। इनकी लेटेस्ट हिट फ़िल्म है जरा हटके, जरा बचके। मैडॉक के फाउंडर है dinesh vijan, जिन्होंने 2004 में अपनी बैंकिंग जॉब छोड़कर ये प्रोडक्शन हाउस स्टार्ट किया था। अब आपको बताता हूँ इन पंद्रह मूवीज़ के बारे में। पहली है shahid kapoor और kriti sanon की। ये एक robot rom com movie होगी। इसमें कृति एक रोबोट का रोल प्ले करेंगी। इसे dinesh vijan ही डायरेक्ट करेंगे। सेकंड है sector 36 ये एक क्राइम थ्रिलर है। इसमें vikrant massey और deepak dobriyal नज़र आएँगे। थर्ड है happy teachers day, जिसमें nimrat kaur और radhika madan होंगे। ये एक सोशल थ्रिलर मूवी होगी। फोर्थ है pooja meri jaan। इसमें huma qureshi, mrunal thakur और vijay raaz को कास्ट किया गया है। फिफ्थ है sarvgunn sampanne. ये एक फैमिली कॉमेडी मूवी होगी। इसमें vaani kapoor और ishwak singh होंगे। सिक्स्थ है murder mubarak. इसमें sara ali khan, dimple kapadia, pankaj tripathi और karishma kapoor होंगे। ये एक मर्डर मिस्ट्री होने वाली है। सेवंथ है rumi ki sharafat. इसमें varun sharma और radhika madan होंगे। ये एक out and out comedy movie होगी। एट्थ है munjha. ये स्त्री यूनिवर्स में ही एक नई हॉरर कॉमेडी होगी। इसमें abhay verma और sharvari वाघ होंगे। नाइन्थ है tehran और इसमें john abraham, मनुषी चिल्लर और नीरू बाजवा साथ दिखाई देंगे। टेंथ मूवी है ikkiis. इसमें धर्मेंद्र और अगस्त्या नंदा को कास्ट किया गया है। अगस्त्या नंदा ने वरुण धवन को रिप्लेस किया है इस मूवी में। इलेवेंथ है chhava. ये एक पीरियड ड्रामा मूवी है। इसमें पहली बार vicky kausal और rashmika mandana एक साथ दिखाई देंगे। ट्वेल्थ है वैम्पायर ऑफ़ विजयनगर। ये भी स्त्री यूनिवर्स में एक नई हॉरर कॉमेडी होगी। इसमें आयुष्मान खुराना और समंथा रथ प्रभु को कास्ट किया गया है। थर्टींथ होगी शिद्दत का सीक्वल। इसमें sunny kausal और परिणीति एक साथ नज़र आएँगे। फोर्टीन्थ होगी स्त्री का सीक्वल। इसमें rajkumar rao और sharddha kapoor फिर से एक साथ दिखाई देंगे। फिफ्टींथ होगी भेड़िया का सीक्वल। इसमें वरुण धवन और kriti sanon एक साथ नज़र आएँगे। इतनी मूवीज़ काफ़ी ही नहीं थी कि dinesh vijan अरेबियन नाइट्स पर भी मूवी डेवलप कर रहे हैं, जिसमें पहली मूवी अली बाबा और चालीस चोर हो सकती है, उसके बाद अलादीन और फिर सिंदबाद। मुझे तो काफ़ी उम्मीदें हैं इन मूवीज़ से, बाकी जब ये रिलीज़ होंगी तब पता चलेगा। Thank you. Channel को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएँ आप कौन सी मूवी के लिए एक्साइटेड हो।